महाराष्ट्र में शिवसेना और एनसीपी में सेंध लगाने के बाद बीजेपी Congress में सेंधमारी की कोशिश कर रही है, लेकिन अभी तक उसे कोई कामयाबी नहीं मिल पाई है और अब पार्टी की इस कोशिश की पोल भी खुल गई है। Congress नेता और पूर्व सीएम को बीजेपी ने अपने पाले में लाने की कोशिश की, लेकिन पूर्व सीएम ने साफ कह दिया है कि अब Congress के अच्छे दिन आने वाले हैं। तो क्या कुछ है पूरी खबर, देखते हैं इस रिपोर्ट में।
महाराष्ट्र की राजनीति में हलचल थमने का नाम नहीं ले रही है। पहले विधायकों के खिलाफ अयोग्यता मामले को लेकर राज्य में हड़कंप मचा हुआ था और अब Congress नेता ने भाजपा पर बड़े आरोप लगाए हैं। महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री Sushilkumar Shinde ने बीजेपी पर पार्टी में फूट डालने के आरोप लगाए हैं। उनका कहना है कि बीजेपी ने उन्हें और उनकी बेटी प्रणीति को अपनी पार्टी में शामिल कराने की कोशिश की थी। आपको बता दें, शिंदे की बेटी Praniti Solapur city centre seat से तीन बार की विधायक है। बीजेपी पर कटाक्ष करते हुए Congress नेता ने कहा कि बीजेपी कितनी भी कोशिश कर ले, लेकिन हमें Congress से अलग नहीं कर पाएगी। Congress हमारे खून में है। इसके साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि हो सकता है अभी Congress के बहुत अच्छे दिन नहीं चल रहे, लेकिन जल्द ही अच्छे दिन आएँगे। आपको बता दें, हाल ही में महाराष्ट्र में Congress के पूर्व नेता मिलिंद देवड़ा Congress छोड़ एकनाथ शिंदे के नेतृत्व वाली शिवसेना गुट में शामिल हो गए हैं, जिसे लेकर सियासत तेज रही। अब ऐसे माहौल में Sushilkumar Shinde के इस बयान ने एक तरफ जहाँ Congress नेताओं की अपनी पार्टी के लिए निष्ठा का उदाहरण प्रस्तुत किया है, तो वहीं दूसरी तरफ बीजेपी को कड़े आरोपों में भी घेर लिया है। महाराष्ट्र में लोकसभा चुनाव के बाद विधानसभा चुनाव होना है, तो क्या बीजेपी को अपनी हार का डर सता रहा है? DB Live की रिपोर्ट।